Dynamite News पर देखिए सुनील सिंह का धाकड़ इंटरव्यू। नमस्कार, डाइनामाइट न्यूज नई दिल्ली के कार्यालय में इस समय हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तर प्रदेश के धाकड़ और दबंग नेता सुनील सिंह जी मौजूद हैं। सुनील जी, मैंने आप धाकड़ और दबंग से संबोधित किया, इस पर आपका क्या कहना है?
किसानों की बात करना, नौजवानों की बात करना, बेरोज़गारों की बात करना अगर धाकड़पन है तो हम किसानों, नौजवानों और बेरोज़गारों की बात करते रहेंगे और ये संबोधन मुझे अच्छा लगेगा।
सुनील जी, योगी आदित्यनाथ की बात की जाए, पिछले 20 साल से आपका एक करीबी रिश्ता रहा उनसे, योगी जी के आप आँख नाक कान कहे जाते थे, तो ऐसा क्या हुआ कि साथ बदल गए, रास्ते बदल गए?
देखिए, योगी आदित्यनाथ बहुत ही महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं। अपनी महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए वो किसी को भी कुर्बान कर सकते हैं। हम कोई पहले व्यक्ति नहीं हैं, हम लाइन में बहुत पीछे हैं। हमारे पहले तमाम लोगों को योगी आदित्यनाथ ने अपनी महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए कुर्बान किया है। उसी फहरिस्त में मेरा भी एक नाम है। योगी आदित्यनाथ को ये लगता था कि ये मेरे संघर्ष का साथी है, अगर ये आ, इसको हम आगे बढ़ाएंगे तो हो सकता है ये मेरा विकल्प बन जाए। योगी आदित्यनाथ विकल्प नहीं बनाते हैं। जिस सीढ़ी से मंजिल पे पहुंचते हैं योगी आदित्यनाथ, उस सीढ़ी को उतारने का काम करते हैं, फेंकने का काम करते हैं। नई बात नहीं है। लाल कृष्ण आडवाणी से लेकर के अब अमित शाह तक, संघ तक, जितने भी नेता उनका सहयोग किए हैं, सभी लोगों के सर पे पैर रख करके वो आगे बढ़ने का काम किए हैं। यह उनकी आदत है और ये इन, उनका फहरिस्त है, उसी रास्ते पे वो आगे बढ़ रहे हैं। और योगी आदित्यनाथ जो उनकी महत्वाकांक्षा ने हमारे जैसे तमाम लोगों को योगी आदित्यनाथ से दूर किया है।
योगी जी के साथ आपका बेहद करीबी और एक गहरा संबंध था। इस समय उत्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत के साथ योगी जी की सरकार चल रही है, क्या लगता है कहीं ना कहीं एक गलती तो नहीं हो गई योगी जी का साथ छोड़ के?
देखिए, हम बहुत संतुष्ट हैं, कह तो रहे हैं। जो लोग आज योगी जी के साथ हैं उनके ऊपर क्या बीत रही है उनसे पूछिए। उनकी हैसियत एक चपरासी से भी छोटी है। हम कम से कम आज संतुष्ट हैं अपने नेता के नेतृत्व में। वो मंत्री होते हुए भी, विधायक होते हुए भी, सांसद होते हुए भी भारतीय जनता पार्टी योगी आदित्यनाथ की टीम को वो संतुष्टि नहीं है। योगी आदित्यनाथ हिटलर की तरह राजनीति करते हैं, राजा की तरह राजनीति करते हैं, और बाकी चाहे वो विधायक हो, चाहे मंत्री हो, चाहे सांसद हो, सबको सिर्फ और सिर्फ चपरासी समझते हैं, एक दो कौड़ी का आदमी समझते हैं। हम कम से कम दो कौड़ी के आदमी बन करके तो नहीं काम कर रहे हैं, हम तो अपने नेता के साथ सम्मान और स्वाभिमान के साथ काम कर रहे हैं।
हमारा सर गर्व से ऊंचा है कि हम अखिलेश यादव के नेतृत्व में काम कर रहे हैं, हम उनके साथ काम कर रहे हैं, हम उनके संरक्षण में काम कर रहे हैं, हम उनके कदम से कदम मिलाकर चलने का काम कर रहे हैं। हम अखिलेश यादव जी की गुलामी नहीं कर रहे हैं। आदित्यनाथ जी के साथ जो लोग काम कर रहे हैं उनका गुलाम बन करके काम कर रहे हैं। हम भाई बन करके, साथी बन करके, सहयोगी बन करके काम कर रहे हैं। ये बेसिक अंतर है भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी में।
सुनील जी, समाजवादी पार्टी में अब चार साल हो गया आपका शामिल हुए हुए, चार साल में अपनी सपा में किस तरीके की भूमिका देख रहे हैं?
देखिए, उत्तर प्रदेश या हिंदुस्तान की राजनीति में जो सम्मान नौजवानों को और सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को मिलना चाहिए, वो सम्मान समाजवादी पार्टी में मिलता है, सभी लोगों को मिलता है। समाजवादी पार्टी के नेता आदरणीय श्री अखिलेश यादव नेता नहीं है, एक अभिभावक की तरह, बड़े भाई की तरह, जो फीलिंग बड़े भाई की होती है, एक अभिभावक की जो फीलिंग होती है, उस कार्यकर्ता को महसूस होता है। और जगह नेता नेता की तरह रहता है, लेकिन हमारे नेता आदरणीय अखिलेश यादव जी अभिभावक की भूमिका में रहते हैं। कभी कोई प्रॉब्लम हुआ, कोई दिक्कत हुआ, तो हमारे नेता आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी खड़े होते हैं। जो जिस लायक है उसको उस मुकाम पे पहुंचाने का काम आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी करते हैं। हम क्या मिला ये तो मुझे नहीं मालूम अभी तक, लेकिन मुझे संतुष्टि मिली और आगे भी मुझे बहुत संतुष्टि मिलेगी। हम अपने नेता से जब मिलते हैं, हम अपने नेता से को से जब बातें करते हैं, तो हम लोगों को ऐसा लगता है कि निश्चित रूप से हम लोगों का भविष्य उज्जवल है और एक अलग तरह का ऊर्जा, एक अलग तरह का उत्साह अपने नेता से मिल करके हम लोगों को मिलता है। और हमें पूरा विश्वास है कि जिस लायक मैं हूँ उस भूमिका में हमें निश्चित रूप से समाजवादी पार्टी एडजस्ट करेगी। मैं अपने चार साल के कार्यकाल में, चार साल के समय में समाजवादी पार्टी में काम करके पूरी तरह से संतुष्ट हूँ।
अटकलें थी संत कबीर नगर से आपको टिकट मिलने जा रहा है, इस पर आपका क्या कहना है?
टिकट मांगना हर सामाजिक क्षेत्र में काम करने वाले, राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाले हर कार्यकर्ता का मौलिक अधिकार है, उसका अधिकार है कि वह टिकट मांग सकता है। उसी के तहत मैं भी टिकट मांगा था। टिकट मांगना एक सांसद बनने के लिए नहीं, टिकट मांगा था मैं कि हम समाज के लोगों का सेवा करेंगे, नौजवानों का के की सेवा करेंगे, किसानों की सेवा करेंगे, गरीबों की सेवा करेंगे, छात्रों की सेवा करेंगे। टिकट नहीं मिला, हो सकता है उससे अच्छी चीज़ आगे मिले, हो सकता है उससे बेहतर चीज़ आगे मिले। और हमें लगता है कि जन जनता की सेवा करने का सबसे बड़ा माध्यम समाजवादी पार्टी है और समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर के अपने नेता आदरणीय श्री अखिलेश यादव के नेतृत्व में हम किसानों, मजदूरों, गरीबों, नौजवानों की सेवा करते रहेंगे, इसी में हमें संतुष्टि है।
संत कबीर नगर की टिकट घोषित कर दी गई है और सोशल मीडिया पर हमने देखा आप राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से आपकी मुलाकात हुई, एक पोस्ट भी देखा हमने, उसके बारे में क्या कहना है आपका, क्या माजरा है?
कल राष्ट्रीय अध्यक्ष परम श्रद्धेय आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी का फ़ोन मेरे पास आया था और मैं जा कर के अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से मिला। मैं भी टिकट चाहता था, टिकट का एक प्रबल दावेदार था, मुझे टिकट ना हो करके किसी अन्य कार्यकर्ता को टिकट मिला। कल मैंने अपनी बात रखी और मुझे हमारे नेता ने पूरी तरह से संतुष्ट किया और उन्होंने कहा बहुत बेहतर होगा, इससे ज़्यादा बेहतर होगा और हमें उम्मीद है हमारे नेता जो कहते हैं उसको करते हैं और निश्चित रूप से हमारा भविष्य उज्जवल है और हमारे नेता ने हमें विश्वास दिलाया है, हमें आश्वासन दिया है कि आने वाला समय हमारा बहुत बेहतर होने वाला है।
पूर्वांचल में युवाओं के बीच आपकी खासी पैठ है, उन युवाओं का भविष्य क्या होगा?
निश्चित रूप से आ, हमारे साथ और पूर्वांचल के नौजवानों के लिए, पूर्वांचल के किसानों के लिए, पूर्वांचल के बेरोजगारों के लिए, पूर्वांचल के गरीबों मजदूरों के लिए बेहतर स्थिति बनने जा रही है। आने वाले समय में आप देखेंगे कि जैसे हम लोगों का राजनीतिक कद बढ़ेगा, उसी तरह से उन नौजवानों का, उन किसानों का, उन मजदूरों का, उन गरीबों के जीवन में आमूल चूल परिवर्तन आएगा। निश्चित रूप से हमें अपने नेता पे विश्वास है, हमें आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी पे विश्वास है, हमें समाजवादी पार्टी पे विश्वास है।
पहले चरण का मतदान होने वाला है, ऐसे में समाजवादी पार्टी की तरफ से उत्तर प्रदेश की जनता को आपके लिए क्या मैसेज है?
देखिए, हमने कहा कि अगर गरीबी मिटाना है, बेरोजगारी मिटाना है, नौजवानों के साथ जो ये सरकार मजाक कर रही है, अग्निवीर योजना ला करके तमाम तरह के कंपनियों को बेच करके, तमाम सरकारी संस्थाओं को बेच करके, जो नौजवानों के साथ, नौजवानों को सड़क पे ला करके पाँच किलो राशन के नाम पे हमारे हाथ में कटोरा पकड़ा करके हमें भिखारी बनाने की जो मंशा है, संविधान की को बदलने की जो इनकी मंशा है, संविधान को बदलने की जो इनकी योजना है, उस योजना पे अगर पानी फेरना है तो 2014 में उत्तर प्रदेश से देश की सरकार बनी थी और 2024 में उत्तर प्रदेश से देश की सरकार हटने जा रही है। ये नौजवानों ने, बेरोजगारों ने और किसानों ने, मजदूरों ने ये मन बना लिया है। हमारे नेता ने नारा दिया था, अस्सी हराओ देश बचाओ। इस बार अस्सी हारने जा रही है भारतीय जनता पार्टी। तय मानिए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो पहले चरण का चुनाव है, हम तो हर जगह घूम करके आकर के बैठे हुए हैं, हम लोग देख रहे हैं, आप तो मीडिया के लोग हैं, आप भी देख रहे होंगे जिस तर, जिस जिस तरह से लहर चल रही है और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी बौखलाई हुई है, ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश में इस बार भारतीय जनता पार्टी को विदाई करने का मन बना लिया है और उत्तर प्रदेश ने अगर मन बनाया तो देश की सरकार से भारतीय जनता पार्टी को हटना पड़ेगा।
तो ये थे समाजवादी पार्टी के नेता सुनील सिंह जी, जिनका कहना था कि 2024 के चुनाव में उत्तर प्रदेश से भारतीय जनता पार्टी की विदाई होगी। कैमरामैन सतीश वर्मा के साथ रोहित गोयल, Dynamite News, नई दिल्ली।